पापा, अगले जन्म में आप मेरा बेटा बनना। फिर देखना मैं आपको कैसे प्यार करता हूँ। और सीखना आप, क्योंकि उसके अगले जन्म में वापस मैं बेटा और आप पापा।
काम जितना मुश्किल है उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक है।
और उससे भी ज्यादा डेंजरस ये है कि he is an Indian.
Detective superintendent Schenk हमें जानना है कि वो कहाँ है।
उसे तो जेल में ही होना चाहिए।
अफसोस वो जेल में नहीं।
तब ना पापा, अपनी तरह से प्यार करना, मेरी तरह से नहीं। आप समझ रहे हो ना पापा? बस आप समझ लो तो काफ़ी है।
शनि की लंका गिराने के लिए मुझे अपना विभीषण चाहिए।
ऐसे कौन मारता है हुकुम?
ये मारा नहीं हलाल किया पूरा खून निचोड़ दिया।
मुझे छू भी पाना इंडियन इंटेलिजेंस के बस की बात ही नहीं है।
हमेशा शानदार दिखना चाहिए चाहे मौका शादी का हो या मरने का। मुझे चाहिए होगी एक गन।
फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज़ टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतज़ार है। ranveer Kapur, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज़ हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतज़ार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फ़िल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएँगे। फ़िल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फ़िल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फ़िल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फ़िल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज़ हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फ़िल्म में होनी चाहिए और इस फ़िल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फ़िल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो।
आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur अनिल कपूर को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है, दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फिल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फिल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फिल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फिल्में देखी होंगी उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है, इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूं कि संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया और उसका, उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शॉर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मज़ा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है।
पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएँगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आंच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फिल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फिल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फिल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फ़िल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन, मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज़ हो रही है। बॉक्स ऑफ़िस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज़ टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतज़ार है। ranveer Kapur, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज़ हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतज़ार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फ़िल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएँगे। फ़िल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur के एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फ़िल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फ़िल्में बना चुकी हैं। फ़िल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फ़िल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फ़िल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे, उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज़ हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फ़िल्म में होनी चाहिए और इस फ़िल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फ़िल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो।
आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur अनिल कपूर को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है, दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्डकोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फिल्में देखी होंगी उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है, इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूं कि संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए। और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शॉर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ये सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मज़ा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म तीन घंटे और तेईस मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आंच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फिल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फिल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फिल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फ़िल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज़ हुए थे, उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज़ हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फ़िल्म में होनी चाहिए और इस फ़िल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पॉर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था।
अब फ़िल्म के ट्रेलर से साफ़ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहाँ से ज़िंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फ़िल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फ़िल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फ़िल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फ़िल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज़ टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतज़ार है। ranveer Kapur, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज़ हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतज़ार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फ़िल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएँगे। फ़िल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फ़िल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फ़िल्में बना चुकी हैं। फ़िल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फ़िल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे, उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur अनिल कपूर को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है, यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है, दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्डकोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फिल्में देखी होंगी उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है, इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूं कि संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए। और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है। मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं, जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फ़िल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फ़िल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहाँ पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहाँ पर जाकर इस फ़िल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मज़ा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फ़िल्म तीन घंटे और तेईस मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फ़िल्म होने वाली है। पर अगर फ़िल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फ़िल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएँगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ranveer Kapur की फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फ़िल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फ़िल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहाँ से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फ़िल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज़ हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फ़िल्म में होनी चाहिए और इस फ़िल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पॉर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आंच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फिल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फिल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फिल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है।
अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्डकोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे। और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा।
animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur अनिल कपूर को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है, यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है, दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फिल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फिल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फिल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्डकोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फिल्में देखी होंगी उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है, इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूं कि संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए। और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है। मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं, जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फ़िल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फ़िल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहाँ पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहाँ पर जाकर इस फ़िल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मज़ा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फ़िल्म तीन घंटे और तेईस मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फ़िल्म होने वाली है। पर अगर फ़िल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फ़िल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएँगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ranveer Kapur की फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फ़िल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फ़िल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहाँ से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फ़िल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur के एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी।
ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फ़िल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज़ हुए थे, उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज़ हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फ़िल्म में होनी चाहिए और इस फ़िल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पॉर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था।
अब फ़िल्म के ट्रेलर से साफ़ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहाँ से ज़िंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फ़िल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फ़िल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फ़िल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फ़िल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है।
अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्डकोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा।
animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur अनिल कपूर को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है, यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फिल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहां से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फिल्म में रश्मिका मंदाना है, दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियां बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्डकोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फिल्में देखी होंगी उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है, इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूं कि संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए। और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो, या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है। मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं, जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फ़िल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फ़िल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहाँ पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहाँ पर जाकर इस फ़िल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मज़ा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फ़िल्म तीन घंटे और तेईस मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फ़िल्म होने वाली है। पर अगर फ़िल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फ़िल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएँगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ranveer Kapur की फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फ़िल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था। अब फ़िल्म के ट्रेलर से साफ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहाँ से जिंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फ़िल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फिल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फिल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतजार है। ranveer Kapur, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतजार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फिल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फिल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फिल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फिल्में बना चुकी हैं। फिल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फिल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फ़िल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज़ हुए थे, उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज़ हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता। पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फ़िल्म में होनी चाहिए और इस फ़िल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे।
और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पॉर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं। और एक और जब वह शर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन हैं। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली मजा इसे थिएटर के अंदर देखने में ही आएगा। और animal Movie के रन टाइम का भी पता चल चुका है। यह फिल्म 3 घंटे और 23 मिनट की होने वाली है, मतलब कि यह बहुत ही लंबी फिल्म होने वाली है। पर अगर फिल्म अच्छी निकली तो इतनी लंबी फिल्म भी लोगों को छोटी लगेगी और लोग एनिमल के वर्ल्ड में घुस जाएंगे। वैसे आपको animal Movie का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ranveer Kapur की फिल्म एनिमल का ट्रेलर आ चुका है और यह कहना गलत नहीं होगा कि ये ज़बरदस्त है। फिल्म में ranveer Kapur को अपने अभी तक के सबसे खूंखार रोल में देखा जाने वाला है। इससे पहले मूवी का टीजर और गाने रिलीज कर मेकर्स ने फैंस के बीच माहौल सेट किया था, लेकिन इसकी कहानी का अंदाज़ा लगा पाना फिर भी मुश्किल था।
अब फ़िल्म के ट्रेलर से साफ़ हो गया है कि एनिमल की कहानी दर्शकों का दिल जीत लेगी। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को देखेंगे, वो अमीर घर के सीधे साधे बच्चे हैं जो आगे चलकर बिगड़ैल बनता है और फिर पूरी दुनिया के सामने खतरनाक लोगों में से एक बन जाता है। उसका रिश्ता अपने पिता से काफ़ी उलझा हुआ है और अब वो पिता का ही बदला लेने के लिए ऐसी राह पर निकल पड़ा है जहाँ से ज़िंदा लौट पाना बेहद मुश्किल है। एनिमल के ट्रेलर में ranveer Kapur, इस ट्रेलर में ranveer Kapur को देखकर कहा जा सकता है कि वो एनिमल के साथ अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। उनके लुक से लेकर उनके बात करने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सब कुछ काफ़ी दमदार है। उनके साथ फ़िल्म में रश्मिका मंदाना है। दोनों का रोमांस भी खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। ट्रेलर में उन्हें साथ देख उनकी केमिस्ट्री बढ़िया लग रही है। रणबीर के निर्दयी पिता बलबीर सिंह के रोल में अनिल कपूर हैं, जो अपना फैमिली बिजनेस चलाते हैं। रणबीर अपने पिता से इस कदर प्यार करते हैं कि पापा के लिए प्यार का जुनून ज़्यादा बन गया है। अपने पिता पर आँच आने पर रणबीर उस हद तक चले जाते हैं जो किसी ने सोची तक नहीं है। फ़िल्म के विलन बॉबी देओल होंगे। टीजर में हम सभी ने बॉबी के किरदार की एक झलक देखी थी, लेकिन अब ट्रेलर से साफ है कि बॉबी और रणबीर के बीच होने जा रहा मुकाबला धमाकेदार होने वाला है। फ़िल्म में ranveer Kapur का मुकाबला बॉबी देओल से होने जा रहा है। ट्रेलर में दोनों को सड़क पर लड़ते देखा जा सकता है। इसमें बॉबी रणबीर को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। इस फाइट सीन की झलक मात्र से ही देखने वाले की धड़कनें बढ़ रही हैं, तो सोचिए इससे फ़िल्म में देखना कैसा होगा। इस ट्रेलर से जाहिर है कि ranveer Kapur के करियर की पटरी एनिमल के बाद बदलने वाली है। ये उनका अभी तक सबसे अलग होने के साथ-साथ सबसे मुश्किल किरदार भी है। ट्रेलर के एक भी फ्रेम में ranveer Kapur कम नहीं लग रहे हैं। उनके लुक्स ही उनके जुनून की गवाही देने के लिए काफ़ी हैं। मूवी का म्यूजिक अभी से फैंस को पसंद आ गया है। ट्रेलर में भी आपको इमोशनल म्यूजिक के साथ-साथ ज़बरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक भी देखने को सुनने को मिल रहा है। एक खास बात यह है कि फिल्म में डायरेक्टर संदीप ने अलग और काफ़ी खास हथियारों का इस्तेमाल होते दिखाया गया है। ट्रेलर में आप ranveer Kapur को एक से बढ़कर एक गन के साथ गंडासा और यहाँ तक कि एकदम अलग तरीके की मशीन गन का इस्तेमाल करते भी देखेंगे। वैसे साफ है कि एनिमल बड़े पर्दे पर कमाल जरूर करेगी। फ़िल्म एनिमल को अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने बनाया है। फ़िल्म को सीबीएफसी से ए सर्टिफिकेट मिला है। ये तीन घंटे इक्कीस मिनट की फ़िल्म होगी, जिसमें आपको एक्शन मारधाड़ के साथ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। एक दिसंबर को एनिमल सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। बॉक्स ऑफिस पर इसका मुकाबला विकी कौशल की सैम बहादुर से होगा। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी तगड़ा क्रेज देखने को मिल रहा है। अभी तक के रिलीज़ टीजर और गानों को खूब प्यार मिला है और अब सभी को एनिमल के ट्रेलर का इंतज़ार है। ranveer Kapur, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और Bobby Deol starrer film Animal का ट्रेलर रिलीज़ हो गया है। वैसे मीडिया की बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया था। वैसे मीडिया को बीते दिन ही ट्रेलर दिखा दिया गया था और सोशल मीडिया पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था, जबकि आज दर्शकों का इंतज़ार पूरा हो गया है। संदीप रेड्डी वांगा निर्देशित एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है और तेज़ी से शेयर किया जा रहा था। फ़िल्म एनिमल का ट्रेलर काफ़ी कड़क है। ट्रेलर की शुरुआत में देखने को मिल रहा है कि कैसे एक बच्चे के लिए उसके पिता के पास वक्त नहीं है। हालाँकि इसके बाद भी वो बेटा अपने पिता पर जान छिड़कता है। अनिल कपूर और ranveer Kapur के बाप बेटे का रिश्ता काफ़ी अलग देखने को मिल रहा है। इसके बाद ट्रेलर में दिखता है कि कैसे ranveer Kapur पिता के लिए बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं। ट्रेलर में बॉबी देओल की झलक भी काफ़ी छोटी देखने को मिली है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बता दें कि फ़िल्म में ranveer Kapur के साथ ही रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, अनिल कपूर और तृप्ति डिमरी प्रमुख किरदार में नजर आएँगे। फ़िल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो इससे पहले शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह और विजय देवरकोंडा के साथ अर्जुन रेड्डी बना चुके हैं। फ़िल्म एनिमल को लेकर दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है। पहली बार रणबीर इस तरह के अंदाज में दिख रहे हैं। इससे पहले रणबीर तू झूठी मैं मक्कार में नजर आए थे। ranveer Kapur की एनिमल की टक्कर बॉक्स ऑफिस पर फ़िल्म सैम बहादुर से होगी। सैम बहादुर का निर्देशन मेघना गुलजार ने किया है, जो इससे पहले गिल्टी राजी और छपाक जैसी फ़िल्में बना चुकी हैं। फ़िल्म सैम बहादुर में विकी कौशल लीड रोल में हैं। फ़िल्म को दर्शकों से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एनिमल और सैम बहादुर सिनेमाघरों में एक दिसंबर को रिलीज होगी। ranveer Kapur की upcoming most awaited film Animal trailer release हो चुका है। animal Movie 2023 की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है और अभी तक जितने भी बॉलीवुड के अंदर ट्रेलर रिलीज हुए थे, उन सभी ट्रेलर से बेहतरीन एनिमल का ट्रेलर लग रहा है। एनिमल एक एक्शन थ्रिलर और इमोशनल फ़िल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको ब्रूटल एक्शन भी देखने को मिलेगा और हार्ड कोर इमोशन भी देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है संदीप वांगा रेड्डी ने, जो ऐसे ही फ़िल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और animal Movie के अंदर आपको ranveer Kapur के साथ अनिल कपूर और बॉबी देओल भी लीड में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर animal Movie का ट्रेलर कैसा है। animal Movie का ट्रेलर हमें सच में बताता है कि एक मास मूवी कैसी होनी चाहिए। सभी 2023 के अंदर जितनी भी मास वाला एक्शन फ़िल्में रिलीज हुई हैं, उनके अंदर आपको ऐसे सीन नहीं देखने को मिले होंगे जो आपको चिल्लाने का भी मौका ना दे और आप उन्हें देखकर हैरान हो जाओ। पर animal Movie के अंदर आपको ऐसे ही सीन देखने को मिलेंगे और आपने जितनी भी बॉलीवुड के अंदर मास फ़िल्में देखी होंगी, उनके अंदर केवल एक्शन और एक्शन ही दिखाया जाता है। इमोशन और स्टोरी पर तो ध्यान ही नहीं दिया जाता।
पर मैं आपको बता दूँ कि संदीप रेड्डी वांगा की फ़िल्म एनिमल के अंदर आपको इमोशन भी भरपूर देखने को मिलेगा और साथ में एक अमेजिंग स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और animal Movie के अंदर यह एक्सप्लेन किया जाएगा कि आखिर ranveer Kapur इतने लोगों को क्यों मार रहा है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वह साइकोपैथ बन गया है। बाकी animal Movie ट्रेलर में हमें वह हर चीज़ देखने को मिलती है जो एक फिल्म में होनी चाहिए और इस फिल्म के अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट तो एक भी नहीं लग रहा है। animal Movie का ट्रेलर देखने के बाद हमें animal Movie की कहानी का हिंट मिल जाता है कि आखिर animal Movie के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाएगी। तो सबसे पहले तो animal Movie के अंदर ranveer Kapur और अनिल कपूर की कहानी दिखाई जाएगी, जो दोनों बाप बेटे होने वाले हैं। और ranveer Kapur अपने बाप के प्यार के लिए बचपन से तरस रहा होगा और वह अपने पापा के लिए अब कुछ भी करने को तैयार हो गया है। अब उसे अपने बाप का प्यार चाहिए जो उसे बचपन से नहीं मिला और इसी के चलते वह अकेला रहने लगा और एक मॉन्स्टर बन गया, या फिर यूँ कहे कि एक साइकोपैथिक बन गया। और उसका उसके पापा के लिए प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि वह उनके लिए कुछ भी कर सकता है। और जब कोई अनिल कपूर के ऊपर गोली चला देगा तो फिर animal Movie की कहानी एक रिवेंज स्टोरी में बदल जाएगी और ranveer Kapur अपने पापा के ऊपर गोली चलाने वाले को ढूँढने लगेगा और अनिल कपूर का दुश्मन बॉबी देओल ही होने वाले हैं, जिनकी भी एक स्टोरी ऐसी स्टोरी होगी जिसकी वजह से वह भी खलनायक बन चुका है। और फिर आखिर में हमें बॉबी देओल और ranveer Kapur दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। और आपने वह ट्रेलर का आखिरी सीन तो देखा ही होगा, जो ट्रेलर का सबसे ज़्यादा बेडेस्ट सीन लगता है। ऐसे ही कुछ animal Movie की स्टोरी होने वाली है। animal Movie के अंदर हर एक एक्टर कमाल का लिया गया है और हर किसी की कास्टिंग परफेक्ट हुई है। फिर चाहे आप बाप के रोल में अनिल कपूर को देख लो, बेटे के रोल में ranveer Kapur को देख लो या फिर विलन के रोल में बॉबी देओल को देख लो, सभी के सभी एक्टिंग के मामले में एक दूसरे के बाप हैं और सभी की परफॉर्मेंस ट्रेलर के अंदर बेहतरीन लग रही है। अगर कोई ranveer Kapur को स्टार किड कहता है कि ranveer Kapur स्टार किड हैं इसलिए उन्हें फिल्में मिल जाती हैं, तो आप ranveer Kapur की animal Movie देख लो, आपको पता चल जाएगा कि उनकी एक्टिंग का लेवल क्या है और वह किस तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। कास्ट का परफॉर्मेंस तो बहुत ही बेहतरीन है। ranveer Kapur और बॉबी देओल के साथ अनिल कपूर का भी इम्पोर्टेंट रोल हमें animal Movie के अंदर देखने को मिलेगा। animal Movie के ट्रेलर के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो हमें थिएटर के अंदर चिल्लाने पर मजबूर कर देंगे और कुछ सीन तो हमारे रोंगटे ही खड़े कर देते हैं। सबसे पहले वाला सीन जब एनिमल ट्रेलर शुरू होता है और ranveer Kapur Anil Kapoor को कहता है कि आज बाप बेटे बनिए और मैं बाप बनता हूँ, वह बहुत ही बेहतरीन सीन था। और इसके अलावा वह तोप वाला सीन जो कि एक मशीन गन होने वाली है जिसको ranveer Kapur चला रहे हैं, और एक और जब वह शॉर्टलेस होकर आते हैं और पूरे खून में होते हैं और उसके बाद वह बॉबी देओल वाला जो शादी के अंदर खून में लटपट होते हैं। और भी बहुत सारे सीन animal Movie के ट्रेलर में बेहतरीन है। animal Movie के ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि इस ट्रेलर को केवल 18 साल के ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, पर यूट्यूब पर अपलोड है तो इससे हर कोई देख सकता है। और animal Movie को भी ए सर्टिफिकेट दिया गया है, मतलब कि animal Movie को केवल एडल्ट लोग ही देख सकते हैं जो 18 साल से ऊपर के हो गए हैं या फिर 18 साल के हैं, वही इस फिल्म को देख सकते हैं। तो अगर उनकी उम्र 18 से कम है तो आप इस फिल्म को नहीं देख सकते। पर बहुत सारे ऐसे थिएटर होते हैं जहां पर आधार कार्ड नहीं चेक किया जाता, आप वहां पर जाकर इस फिल्म को देख सकते हैं, क्योंकि animal Movie का असली।